Hey friends, how are you today? Namaste, Sat Sri Akal, Adab. Today I'm going to make a panna cotta, which is our summer dessert. So let's check it out.
दोस्तों panna cotta बनाने से पहले मैं आपको बता दूँ कि panna cotta एक इटली का डिज़र्ट है, जिसका मतलब होता है cooked cream, which is basically is a pudding. So let's get started. सबसे पहले दोस्तों हमें चाहिए एक डीप पैन, उसके अंदर हम डालेंगे 200 सौ M L thicken cream, then 200 M L full cream milk, 60 gram sugar, one spoon of vanilla extract. अगर आपके पास वनीला बीन है तो दैट विल बी फैंटास्टिक। हम इसको रख देंगे पैन के ऊपर मीडियम हीट पे। Stir them every 5 minutes, otherwise it will be burned from bottom and you will get a burnt flavor. दोस्तों हमें जिलाटीन चाहिए 30 ग्राम, उसके अंदर हम डालेंगे दो चमचे ठंडे पानी के और उसे हम 10 मिनट के लिए रख देंगे। दोस्तों जब हमारा panna cotta mix boil level पे आ जाए तो उसे हीट से हटा लीजिए और ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद ही हम जिलाटीन उसके अंदर मिला सकेंगे। हमारा जिलाटीन रेडी है और अब आप इसे panna cotta मिक्स के अंदर मिला सकते हैं। इसे अच्छे से स्टर कीजिए, मिक्स कीजिए panna cotta मिक्स के साथ, तभी ये कंबाइन होगा। दोस्तों now we need to strain it to avoid the little pieces of gelatin left in the panna cotta. So strain it all the way. That's it. दोस्तों अब हम कुछ टुकड़े बर्फ़ और ठंडे ठंडा पानी ले लेंगे। इसे हम कहते हैं आइस बाथ, और इसके अंदर हम अपना panna cotta मिक्स का बाउल रखेंगे जो कि अभी गर्म है, और इसको हम स्टिर करके ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद आप इसे ग्लासेस के अंदर सर्व कर सकते हैं और कम से कम चार घंटे के लिए इसे रेफ्रिजरेटर के अंदर रखिए। दोस्तों हमारा panna cotta रेडी है। मैंने इसे सर्व किया है स्ट्रॉबेरीज और ब्लूबेरी कुली के साथ। आप किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और subscribe करना ना भूलिए। और देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों। For now, bye bye.